हम जो होम मेकर्स होते हैं, अपने घर को और अपने kitchen को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देते हैं और अच्छे से अच्छे साफ़ सफाई रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि kitchen में इतने सारे काम होते हैं कि झटपट काम करने के चक्कर में हमारे जो kitchen में तीन से चार बार बर्तन निकलते हैं, हम उतना ध्यान दे के उसे साफ़ नहीं करते हैं, फटाफट साफ़ करके रख देते हैं। और बहुत सारे बर्तन ऐसे होते हैं जिस पे हमें स्पेशल ध्यान देना पड़ता है, जैसे कुकर हुआ, कुकर की सीटी हुई, रबड़ हुई, चाय के जो पतीले होते हैं या भगोने होते हैं, मिक्सी का जार होता है जिसे अंदर से तो हम साफ़ कर लेते हैं लेकिन बाहर की तरफ वो काफ़ी सारा गंदगी उसमें रह जाता है। और इस चक्कर में हमारे kitchen में बहुत सारी गंदगी दे बिना देखे हो जाती है, मतलब ध्यान हमारा जाता नहीं है। और kitchen हम कितना भी अच्छा बना ले, मॉड्यूलर kitchen करा ले, लेकिन अगर हमारे बर्तन साफ़ सुथरे नहीं रहते हैं तो हमारे kitchen का भी लुक ख़राब हो जाता है। कोई हमारे घर में जब आता है और इस तरह के बर्तन देखता है तो उससे ही वो जज करता है कि हम कितनी साफ़ सफाई रखते हैं। तो इसलिए जब भी हम बर्तन धोए, रोज़ नहीं तो हफ्ते में एक दिन, तो इन सब बर्तनों पे हमें स्पेशल ध्यान देना चाहिए और ध्यान दे के उस जगह पे कंसंट्रेट करके उसे साफ़ करना चाहिए कि जिससे हमारे बर्तन नए के नए बने रहें। और जो भी हमारे kitchen में आए, हमारे बर्तन देखे तो देख के उन्हें भी एक आ, मतलब खुशी मिले और हमें तो खुशी मिलेगी ही मिलेगी। तो वही मैं आज इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। I hope आप लोगों को वीडियो यूज़फुल लगेगी, पसंद आएगी। तो देखिए इस तरह से मेरे काफ़ी बर्तन यहाँ पे सिंक में जमा हो गए हैं। इसे मैं पहले एक बार जूठे जो उसमें बर्तन में चीज़ें लगी होती हैं उसे पानी से इस तरह से वॉश कर लेती हूँ। और वॉश करके जो स्टील के नॉर्मल वाले बर्तन होते हैं जिसमें हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, उसे पहले अच्छे से फटाफट साफ़ कर लेती हूँ। इस तरह से साफ़ कर लेने के बाद उसके बाद जो इस तरह के बर्तन होते हैं जिस पे हमें ध्यान देना होता है तो उसे कैसे साफ़ करना चाहिए वह मैं आपको दिखाती हूँ। हम सभी के घरों में इस तरह की मथनी होती है, एल्युमिनियम की, स्टील की या इस तरह से लकड़ी की। उसे यूज़ करते करते आप देखेंगे कि उसमें इस तरह की डिज़ाइन होती है जिसमें फूड पार्टिकल्स उसमें फंस जाते हैं और बैठ जाते हैं। तो उसके लिए इस तरह से आप छोटा सा कोई भी पुराना सा ब्रश रख लें और उसे ईज़िली इस तरह से जब साफ़ करेंगे तो अंदर की तरफ अच्छे से सफाई हो जाती है। और अगर उस पर ध्यान नहीं दे तो बहुत सारी उसमें फूड पार्टिकल्स लग लग के एक लेयर बन जाती है जो देखने में भी अच्छा नहीं रहता है और हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं होता है। तो इस तरह से ब्रश से अगर उसे साफ़ कर दें तो बहुत अच्छे से वो क्लीन हो जाता है, साफ़ हो जाता है।
इसी तरह से हमारे जो चाय के भगोने होते हैं वो अक्सर इस तरह से सस्पेंस जो होते हैं वो हैंडल वाले होते हैं और उसके इस तरह से इस तरफ और इस तरफ इस तरह से नट बोल्ट के आ, मतलब पैच होते हैं लगा हुआ होता है, जिसमें यूज़ करते करते काफ़ी सारा दाग धब्बे बैठ जाते हैं और अगर अच्छे से उसकी सफाई नहीं करें तो वहाँ पे कालापन जमा हो जाता है और एक लेयर जैसी मोटा सा हो जाता है जो देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो जब भी आप इस तरह के बर्तन को साफ़ करते हैं तो स्पेशली उस पोर्शन पे उसे ध्यान देना चाहिए। इस तरह से तार खा का, काथा लेके और उसे वहाँ पे फोकस करके हमें अच्छे से साफ़ करना चाहिए। अगर इस तरह से हम डेली में ही एक से दो मिनट उसे दे के साफ़ कर दे तो हमारा बर्तन वैसे ही चमक नए का नया बना रहे, चमकते रहे। तो इस तरह से उसी जगह पे आपको अच्छे से फोकस करके साफ़ करना चाहिए, जिससे कि देखने में भी अच्छा लगता है और हमारा बर्तन नया का नया बना रहता है। तो इस तरह से देखिए साफ़ करने के बाद कितने अच्छे से बर्तन साफ़ हो जाते हैं और उसमें बिल्कुल दाग धब्बे नहीं रहते हैं और जो कि देखने में भी सुंदर दिखता है, अच्छा लगता है। हम सभी के घरों में इस तरह के लिड वाले कंटेनर होते हैं, टिफ़िन होते हैं, जिसमें इस तरह के सिलिकॉन के रबर लगे होते हैं और वो काफ़ी टाइम के बाद आप देखेंगे, अगर ध्यान देंगे तो अंदर अगर रबर निकाल के देखेंगे तो काफ़ी सारी उसमें गंदगी बैठ जाती है। अगर उस पर ध्यान नहीं दें तो रबर काले भी पड़ जाते हैं, उसमें फंगस लग के। ऊपर ऊपर तो हम टिफ़िन को और इस तरह के लिड को साफ़ कर लेते हैं, लेकिन अंदर की तरफ आप देख सकते हैं कितनी सारी इसमें गंदगी बैठी हुई है। और साथ ही इस तरह के जो हमारे मिक्सी जार होते हैं वो भी kitchen में हमारे काफ़ी सा टाइम यूज़ होते हैं और उसे भी हम ऊपर ऊपर से इस तरह से सफाई कर देते हैं, लेकिन आप देखेंगे रबड़ निकालने के बाद तो उसमें काफ़ी सारी गंदगी, फूड पार्टिकल्स बैठ के इस तरह से कालापन आ जाता है। और साथ ही नीचे की तरफ भी देख सकते हैं, इस मिक्सी जार के बर्तन में तो नहीं, लेकिन इसमें आप देख सकते हैं कितना सारा कालापन हो चुका है। तो इसे भी हमें टाइम टू टाइम, मतलब रोज़ नहीं तो हफ्ते में एक दिन इन सभी चीज़ों की सफाई करनी चाहिए। तो इस तरह से रबड़ों को निकाल लें और उसे किसी बर्तन में गर्म पानी ले लें और थोड़ा सा डिश वॉश जेल डाल के उसे अच्छे से भिगा के रख दें। 10-15 मिनट ही भिगा के रखने पे वो अच्छे से बिना मेहनत के ही हमारे ये जो सिलिकॉन के रबर होते हैं अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। और उसी के साथ जो इस तरह से ढक्कन हम निकालते हैं उसे भी आराम से हाथ से ही साफ़ करेंगे तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। रबर निकालने के बाद वो बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ती है, आराम से पानी में ही इस तरह से नल के नीचे अगर साफ़ करते हैं तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। और साथ ही जो मिक्सी के जार होते हैं नीचे की तरफ इस तरह से उसमें कालापन आ जाता है तो उसे भी थोड़ा सा डिश वॉश जेल डाल के और इस तरह से पुराने ब्रश से अगर हम उसे घसते हैं, दो मिनट ही लगाते हैं तो बहुत अच्छे से देखिए पूरा वो वाइट हो जाता है। और टाइम टू टाइम इस तरह से जब हम करते हैं तो हमारे बर्तन नए भी रहते हैं, साथ ही उसकी लाइफ भी बढ़ जाती है। अगर इस तरह से उसमें बहुत सारा गंदगी बैठ जाता है, फंस जाता है तो मिक्सी जार हमारा चलता नहीं है और फिर वो ख़राब हो जाते हैं और अननेसेसरी हमारे घर में इसका भी एक खर्चा आ जाता है। तो हमें टाइम टू टाइम इन सब चीज़ों का ध्यान देना चाहिए और इसकी सफाई करनी चाहिए। इसी तरह से कुकर की भी हमें सफाई करनी चाहिए। कुकर यहाँ पे मेरा ये स्टील का है और स्टील के कुकर देखने में बहुत सुंदर होते हैं। और अभी मैं kitchen में अपने सारी चीज़ें रिप्लेस कर रही हूँ स्टील के बर्तनों से। तो यहाँ पे ये मेरा स्टील का कुकर है, इसे अच्छे से साफ़ कर दो तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। लेकिन स्टील के भी बर्तनों को जितना देखने में अच्छा लगता है उतनी उसकी केयर भी करनी पड़ती है। अगर थोड़ा सा हम लापरवाही करें तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ों का प्रॉब्लम आता है, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगी। तो यहाँ पे देखिए स्टील का कुकर तो मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है, लेकिन उसका जो लिड होता है, ढक्कन होता है, उसकी भी हमें अच्छे से ध्यान से तब सफाई करनी चाहिए। जैसे कि उसके रबर को निकाल के अच्छे से उसे भी साफ़ करना चाहिए। जहाँ पे रबर का पोर्शन होता है उस उसे भी नीचे की तरफ उसकी सफाई करनी चाहिए। और रोज़ के रोज़ सीटी निकाल के सीटी को भी खोल के अच्छे से उसे साफ़ करना चाहिए, क्योंकि सीटी के अंदर भी काफ़ी सारा इस तरह से दाल या कुछ भी चीज़ें हम बनाते हैं तो अंदर की तरफ फंस जाता है। और जो इस तरह का एक साइड में पोर्शन होता है उसे भी छोटा सा ब्रश के साथ आप साफ़ कर लिया करें डेली का डेली, तो हमारे कुकर भी बहुत अच्छी तरह से साफ़ सुथरे और देखने में सुंदर दिखते हैं। नहीं तो काफ़ी घरों में मैं देखती हूँ कि कुकर इस तरह से काफ़ी सारा उसमें दाग धब्बा और जूठापन लगा रहता है, जो कि देखने में भी अच्छा नहीं लगता है और हमारे बर्तन काफ़ी पुराने लगने लगते हैं। तो इस तरह से जब हम डेली में या हफ्ते में एक दिन अच्छे से चीज़ों की सफाई कर लेते हैं तो चीज़ें हमारी नई की नई बनी रहती हैं। और यहाँ पे अगर आप इस तरह के जो हैंडल वाले बर्तन होते हैं उसमें हमें स्पेशल केयर देना पड़ता है, क्योंकि हैंडल के पोर्शन पे ही काफ़ी सारा कालापन जमा होके एकदम गंदा लगने लगता है। तो इस तरह की कढ़ाई जो हैंडल वाली नहीं होती है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। या इस तरह के जो स्टील के भगोने होते हैं ये भी काफ़ी सारा आ, मतलब अच्छा लगता है हमारे kitchen में। ट्रैप लाइन के जो बर्तनें आजकल नए मार्केट में आई हैं वो काफ़ी यूज़फुल हैं और काफ़ी मतलब अच्छी क्वालिटी के होते हैं। लेकिन इस तरह के बर्तनों को जब हम साफ़ करके रखते हैं तो हमें लगता है कि बहुत अच्छे से साफ़ हो चुका है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इस तरह के बर्तनों को अगर आप सूखने के बाद देखेंगे तो उसमें दाग धब्बे भी दिख के आते हैं। अगर अच्छी तरह से बहुत दम लगा के हम बर्तन को साफ़ नहीं किए रहते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस तरह से जो भी हम नींबू यूज़ करते हैं kitchen में उसका छिलका बच जाता है तो उसे आप इस तरह से बर्तनों पे थोड़ा सा रगड़ दें। इस तरह से रगड़ने के बाद आप देखेंगे कि बर्तन जो हमारे स्टेनलेस स्टील के होते हैं उसके दाग धब्बे बिल्कुल निकल जाते हैं और बिल्कुल उसमें दाग धब्बे नहीं दिखते हैं। तो इस तरह से बेकार जो नींबू के छिलके होते हैं फेंकने से पहले आप इस तरह से बर्तनों पे उसका यूज़ कर सकते हैं। सभी बर्तनों को धोने तक हमारे जो सिलिकॉन के रबर को हमने गर्म पानी में भिगाया था वो भी अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। तो उसे बहुत ही आसानी से सिर्फ नल के नीचे आप इस तरह से पानी के नीचे ही उसे धोएंगे तो बहुत अच्छे से वो साफ़ हो जाते हैं। जो उस पर एक कालापन आया रहता है वो इस तरह से हाथ से ही रगड़ देने पे अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। और उसे इस तरह से क्लीन करने के बाद आप थोड़ी देर इसे डीप फ्रिज में रख दें तो इससे हमारे रबर लूज़ नहीं पड़ते हैं और अच्छे से वो लिड पे सेट हो जाते हैं। इसी तरह से हमारे इंडियन kitchen में बहुत सारा घी तेल का यूज़ होता है और इस तरह से हम किसी भी कांच की भरनी में या स्टील के बर्तन में डब्बे में करके रखते हैं और उसे ख़त्म होने के बाद इस तरह से काफ़ी सारा उसमें लगा होता है। कितने भी अच्छे से चम्मच से निकालते हैं फिर भी थोड़ा बहुत उसमें घी तेल लगा होता है और उसे जब हम धोने जाते हैं तो काफ़ी सारी चिकनाहट हमारे सिंक में, हमारे हाथ में और हमारे स्क्रॉच बाइट में लग जाता है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस तरह से जिस भी बॉटल या डब्बे में आपने घी रखा है, ख़त्म हो जाने के बाद उसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा डाल के और उसे इस तरह से रगड़ के निकालेंगे तो पूरा आटा घी को, तेल को इस तरह से ऑब्ज़र्व कर लेता है और बहुत अच्छे से हमारा बर्तन स्टील का हो या कांच का हो वो साफ़ हो जाता है, उसमें बिल्कुल घी नहीं लगा रहता है और बहुत ही आसानी से फिर उसे हम वॉश कर सकते हैं। बिल्कुल ही हमें गर्म पानी या सर्फ या किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ना हमारे हाथ में चिकनाहट आती है। तो इस तरह से इस तरह से भी आप आपके ऑयली बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। और इस तरह से आटा लग जाने के बाद उसे आप आटे को गूँथ लें, अच्छा खासा उसमें घी तेल लग जाता है तो हमारी रोटी भी अच्छी सॉफ्ट बन जाती है और हमारा वेस्टेज भी नहीं होता है। इसी तरह से हमारे kitchen में चॉपिंग बोर्ड का भी काफ़ी यूज़ होता है। बहुत सारी चीज़ें हम इस पर काटते हैं, कटिंग करते हैं, तो इसे भी हमें time to time deep cleaning इसकी भी करनी चाहिए। तो हफ्ते में एक दिन मैं इस पर इस तरह से बेकिंग सोडा हुआ या नमक हुआ थोड़ा सा डाल के और स्क्रॉच बाइट से चारों तरफ से इसे इस तरह से घस देती हूँ और इस तरह से घस देने के बाद नॉर्मल पानी से इसे वॉश कर देती हूँ तो बहुत अच्छे से मेरा चॉपिंग बोर्ड भी क्लीन हो जाता है। दो तीन साल से मैं ये चॉपिंग बोर्ड यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये एज it is ही है। इसी तरह से अगर आपके kitchen में लकड़ी का चकला बेलन हो तो उसे भी हमें टाइम टू टाइम अच्छे से पॉलिश करना चाहिए। तो हफ्ते में एक दिन मैं इस पर इस तरह से सरसों का तेल हुआ या रिफाइंड ऑयल हुआ, कोई भी तेल हुआ, इस पर थोड़ा सा डाल के और टिश्यू पेपर से इस तरह से चारों तरफ इसमें इसे ग्रीस कर देती हूँ। इस तरह से करने से हमारा जो लकड़ी का चकला बेलन होता है वो कभी ख़राब नहीं होता है। और सबसे लास्ट स्टेप है कि जो भी बर्तन धोने के लिए हम स्क्रॉच बाइट या इस तरह के तार का यूज़ करते हैं उसे भी डेली में साफ़ किया करें। तो इस तरह से सिर्फ उसे गर्म पानी में दो से तीन मिनट भिगा के रखते हैं तो उसमें कोई भी जूठे चीज़ें अड़की होती हैं तो वो उसमें से निकल जाता है और जो एक अजीब सा स्मेल आता है वो भी उसमें से नहीं आता है। तो इस तरह से उसे भी हमें रोज़ साफ़ करना चाहिए। सो फ्रेंड, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, आप लोगों को यूज़फुल होगी आप लोगों के लिए। so, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस कर देना कि मेरे आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.